हेलो एवरीवन, आज के इस video में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एकदम प्रॉपरली class 10th Biology का फर्स्ट चैप्टर Life Processes. और आज के इस video में हम बात करेंगे इस चैप्टर के फर्स्ट टॉपिक के ऊपर जो होगा Nutrition. अब Nutrition टॉपिक जो है वो थोड़ा सा लेंदी टॉपिक है, तो ऑब्वियसली एक ही video में ये पूरा टॉपिक कंप्लीट नहीं हो सकता, बट डेफिनेटली आज के इस video में हम Nutrition टॉपिक का जो एक बेसिक कॉन्सेप्ट है वो हम समझ लेंगे अच्छी तरह से। तो यही है आज के हमारे सेशन का टारगेट। तो चलो टारगेट को अचीव करने के लिए हम फटाफट से अपने सेशन को शुरू कर लेते हैं। So this is Vibhuti Khare, welcome to definitesuccesspathshala, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर आपको प्रोवाइड करवाई जाती है एकदम क्वालिटी एजुकेशन, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पर एक चीज़ डेफिनेट है और वो है आप सभी की सक्सेस। तो इसी अच्छी बात से आ जाओ हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहां पर हम बात करेंगे Nutrition की। Nutrition का एक बेसिक कॉन्सेप्ट क्या होता है वो हम समझेंगे। अपन शुरुआत करते हैं बेटा अपने चैप्टर की, और Life Processes के बारे में मैं आपको बेसिक बता ही चुकी थी कि देयर आर सर्टेन प्रोसेसेस जो एक ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर, अ, चलती रहती हैं और वो वहाँ पर असेंशियली रिक्वायर्ड होती हैं उस ऑर्गेनिज्म के लाइफ के लिए, उसके सर्वाइवल के लिए। अगर उन प्रोसेसेस में से कोई एक प्रोसेस भी सीज हो जाए तो फिर वो ऑर्गेनिज्म की लाइफ खतरे में आ सकती है, हो सकता है कि वो सर्वाइव ना कर पाए और उसका जो एग्जिस्टेंस है वो धरती से उठ जाए। ठीक है, तो ऐसी बेसिक प्रोसेसेस या कुछ सर्टेन प्रोसेसेस को हम क्या बोल देते हैं, Life Processes. So the basic functions performed by an organism to maintain their life, the basic functions performed by organisms to maintain their life on earth are called life processes. जो भी, जो भी कुछ हो रहा है ना बेटा Life Processes में, वो सिर्फ इसलिए हो रहा है ताकि ऑर्गेनिज्म का अस्तित्व बना रहे धरती पर, वो एग्जिस्ट करता रहे, वो जिंदा बना रहे, दैट्स ऑल। ये चार बेसिक प्रोसेसेस आपको पढ़नी है, Life Processes, excretion, respiration, nutrition and transportation. We are going to start with nutrition. ठीक है, अब Nutrition का मतलब क्या होता है? देखो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि मैम हमको पता है, है ना, हमको पता है कि Nutrition का मतलब होता है कि ऑर्गेनिज्म जो है खाना खाता है, food का intake is known as nutrition. ये आपने डेफिनेटली जूनियर क्लासेस में पढ़ा होगा, गलत नहीं है, गलत नहीं है। लेकिन अब टेंथ में आ गए ना, तो कुछ कुछ और पॉइंट्स हम इसमें ऐड ऑन करते जाएंगे। ठीक है, एडवांस लर्निंग बनानी है हमको टेंथ में, क्योंकि फिर इलेवेंथ में जाओगे, ट्वेल्थ में जाओगे, biology लोगे, डॉक्टर बनोगे, तो शुरुआत जो है टेंथ से हो जानी चाहिए। तो बात सही है, मोटा मोटा हम ऐसे समझ सकते हैं या अभी तक पढ़ते हुए आए हैं कि Nutrition मतलब क्या, ऑर्गेनिज्म खाना खाता है, food का इंटेक करता है, उसी को हम बोल देते हैं Nutrition प्रोसेस। सही है।
अब इससे पहले कि हम और बात करें Nutrition के ऊपर, मैं आपको एग्जैक्ट डेफिनेशन बताऊं Nutrition की जो टेंथ में आपके लिए आ, सही होगी। सबसे पहले हम बात करते हैं, उसके पहले हम बात करते हैं फूड की। बेटा हम खाना क्यों खाते हैं? ठीक है, Nutrition में हम खाना खाते हैं, बट हम खाना क्यों खाते हैं? ना खाएं तो चलेगा क्या? आप बोलोगे नहीं मैम, फूड तो हमारी लाइफ का एक इंटीग्रल पार्ट है। आप बोल दो कि पढ़ाई मत करो, हम अभी पढ़ाई छोड़ देंगे, लेकिन खाना नहीं छोड़ सकते। हम तो खाने से मैम इमोशनली अटैच्ड हैं। कभी बहुत गुस्से में होते हैं तो दो की जगह चार रोटी खा जाते हैं। कभी जब बहुत खुश होते हैं तो खुद ही कुकिंग करने में लग जाते हैं कि मम्मी तुम हटो, आज खाना हम बनाएंगे, भले ही सत्यानाश बनाए लेकिन बनाएंगे ज़रूर, और जैसा भी बनाओ खा भी लेंगे। तो हम तो इमोशनली खाने के साथ अटैच्ड रहते हैं। तो मैम पढ़ाई छोड़ सकते हैं लेकिन खाना नहीं छोड़ सकते। Food is life ma'am, food is life. सही बात है, खाना हमारी ज़िंदगी का, लाइफ का एक इंटीग्रल हिस्सा होता है, एक पार्ट होता है। खाना हम नहीं छोड़ सकते, पर क्यों? मतलब एक इमोशनल जो अटैचमेंट है वो वाला जो फैक्ट है उसको अपन थोड़ा सा साइड में रख दें। नॉर्मली अगर हम बात करें कि हम खाना खाते हैं पर क्यों खाते हैं, तो आप बोलोगे कि मैम बचपन में हमने पढ़ा था जूनियर क्लासेस में कि फूड में ना न्यूट्रिएंट्स होते हैं, और जब हम खाना खाते हैं तो वो न्यूट्रिएंट्स हमारी बॉडी के अंदर जाते हैं और बॉडी में फिर वो यूटिलाइज होते हैं, क्योंकि उन न्यूट्रिएंट्स की, खाने में जो न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं उन न्यूट्रिएंट्स की हमारी बॉडी में डिमांड होती है, हमारी बॉडी को चाहिए होते हैं वो न्यूट्रिएंट्स। तो उन न्यूट्रिएंट्स को बॉडी के अंदर पहुंचाने के लिए हम खाना खाते हैं। जैसे कि कार्बोहाइड्रेट्स हैं, खाने में कार्ब्स होते हैं ना, जैसे कि तुमने रोटी खाई, चावल खाए, उसमें क्या है, कार्ब्स ही तो हैं वो कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट्स को बेटा मैं शॉर्ट में कार्ब्स बोलती हूँ, अकेले मैं नहीं, सब बोलते हैं, ठीक है। तो कार्ब्स हम खाते हैं, क्यों खाते हैं? एनर्जी के लिए। जितनी भी हमारी बॉडी में बेटा एनर्जी बनती है, सिक्सटी परसेंट एनर्जी का सोर्स होते हैं हमारे कार्ब्स, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट से हमें एनर्जी मिलती है। कभी कभी ऐसा नहीं होता कि आ, क्या बोलते हैं, ये क्या लिखा जा रहा है मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा, कौन लिख रहा है ये, मैं तो नहीं लिख रही। एनीवेज, हाँ, तो मैं ये बोल रही थी कि कभी कभी ना ऐसा होता है ना कि मतलब हम सुबह या दिन के टाइम पे बहुत you know busy हो जाते हैं। जैसे कि अब तो तुम लोग टेंथ में आ गए हो, अब टेंथ में आकर के तुमको स्कूल वाले प्रैक्टिकल you know वो लैब वगैरह में भी लेके जाएंगे, छोटे मोटे प्रैक्टिकल्स भी करवाएंगे, या इलेवन ट्वेल्थ में जा कर के तो प्रैक्टिकल होंगे ही तुम्हारे, एग्ज़ाम भी होंगे, इंटरनल एक्सटर्नल सब कुछ होगा, ठीक है। तो तुम लोग रियलाइज़ करोगे वहाँ जाकर के कि मैम कभी कभी ना मॉर्निंग हमारी इतनी हैक्टिक हो जाती है कि खाना खाने का टाइम ही नहीं मिलता। कि मामा ने कहा था कि बेटा कुछ तो खा ले, हमने कहा कि मामा स्कूल जाके खा लेंगे। स्कूल पहुँचे तो इतना सारा काम था कि खाना खाने का मतलब ब्रेकफास्ट करने का टाइम नहीं मिला। सीधे जो ना लंच कर रहे हैं दो तीन बजे, और तब तक बॉडी में इतनी थकान हो गई कि कुछ पूछो नहीं। और जहाँ हमारे फ्रेंड ने बोला कि भाई एक काम कर कि चॉकलेट खा ले, तो चॉकलेट खाने के बाद जो ताकत आई है कि पूछो नहीं। क्यों? चॉकलेट बेटा, उसमें भी तो शक्कर ही है, कार्ब ही है, खाओगे तो बॉडी में एनर्जी तो आएगी ना। इसका मतलब ये नहीं कि एनर्जी मतलब लो फील करो तो जो है ना चॉकलेट खा लो। <laughs> अच्छे कुछ बेटर सोर्सेज भी होते हैं कार्ब्स के, ठीक है। चलो मेरी बात सुनो, तो फूड में क्या होते हैं बेटा, न्यूट्रिएंट्स होते हैं जिनकी बॉडी में डिमांड होती है। जैसे कि कार्ब्स हैं तो वो मेजर सोर्स होते हैं हमारी बॉडी में एनर्जी के। जितनी भी हमारी बॉडी में एनर्जी बनती है उसमें से वो उसमें से सिक्सटी परसेंट एनर्जी का जो सोर्स है वो कौन होता है, हमारे कार्ब्स ही होते हैं, ठीक है। चलो ठीक है, फिर उसके बाद में हम बात करते हैं प्रोटीन्स की। कभी आपने अगर कभी सुना हो कि सपोज़ किसी का एक्सीडेंट हो गया, ठीक है, तो डॉक्टर उसको सजेस्ट करते हैं, मतलब चोट वगैरह लग गई तो डॉक्टर उसको सजेस्ट करते हैं कि भैया तुम प्रोटीन डाइट लो, अच्छा प्रोटीन लो तो तुम्हारी रिकवरी जल्दी होगी। क्यों? जब भी बेटा इंजरी होती है, चोट वगैरह लगती है, तो बॉडी के जो टिश्यूज़ हैं, सेल्स हैं, वो डैमेज हो जाते हैं, तो उनकी रिपेयर के लिए प्रोटीन्स आते हैं कि हम करेंगे टिश्यूज़ और डैमेज टिश्यूज़ को, सेल्स को रिपेयर। तो जब भी चोट लगती, इंजरी होती है, तो हमेशा प्रोटीन रिच डाइट पेशेंट को प्रिस्क्राइब करी जाती है। तो प्रोटीन्स बेसिकली हमारी बॉडी में जो टिश्यूज़ का जो भी मतलब जो डैमेज्ड टिश्यूज़ हैं, ठीक है, जो सेल्स हैं, उनकी रिपेयर करने में हमारे जो प्रोटीन्स हैं वो हेल्पफुल होते हैं। उसके अलावा डिफेंस मैकेनिज्म या बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है, इम्यून सिस्टम को भी आप बोल सकते हो कि स्ट्रॉन्ग करने में प्रोटीन्स का हाथ होता है। एंटीबॉडीज़ का नाम आपने सुना होगा। एंटीबॉडीज़ हमारा जो इम्यून सिस्टम है, आप ये समझ सकते हो कि हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम या डिफेंस सिस्टम के लिए एंटीबॉडीज़ ना बॉम्ब के गोले होते हैं। जैसे कि हमारे सोल्जर्स के लिए नहीं कि जहाँ आए दुश्मन, जहाँ आए आ, क्या बोलते हैं, दुश्मन ही बोलेंगे ना <laughs> दुश्मन आए, वहाँ पर क्या करा, जहाँ आए आतंकवादी बॉम्ब के गोले उठा करके फेंक के मारे कि लो तुम्हें ऐसी की तैसी। वैसे ही हमारी बॉडी के इम्यून सिस्टम के लिए एंटीबॉडीज़ होते हैं कि जहाँ कोई फॉरेन पैथोजन, कोई एजेंट आया बॉडी में इन्फेक्शन कॉज करने के लिए, बॉडी का इम्यून सिस्टम क्या करता है, इम्यून सिस्टम एंटीबॉडीज़ को फेंक के मारता है कि लो, और जहाँ एंटीबॉडीज़ गई वो उठा करके जो भी फॉरेन एजेंट आया है, पैथोजन आया है बॉडी में इन्फेक्शन कॉज करने के लिए, उसको मार के आ जाती है कि लो बेटा आए बड़े इन्फेक्शन करने वाले। तो ये जो एंटीबॉडीज़ होती है ना बेटा, ये भी किसकी बनी होती हैं, प्रोटीन्स की तो बनी होती हैं।
तो मतलब प्रोटीन्स हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है कि अगर इंजरी हो रही है तो you know repair के लिए जो भी डैमेज हुआ है उसके लिए प्रोटीन्स चाहिए हैं। इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करना है, एंटीबॉडीज़ बनानी है तो उसके लिए भी प्रोटीन्स चाहिए हैं। यही नहीं, हमारी बॉडी में जो डिफरेंट हार्मोन्स होते हैं, जो एंजाइम्स होते हैं, उनको भी बनाने के लिए प्रोटीन्स चाहिए। इसीलिए बोलते हैं कि डाइट में प्रोटीन अच्छा खासा होना चाहिए। कई बार नहीं बच्चे बोलते हैं कि मैम हमारे बाल एकदम ड्राई से हो रहे हैं मैम, ऐसे टूट रहे हैं, ऐसे करके टूट जाते हैं मैम। प्रोटीन खाओ, प्रोटीन खाओगे जो भी डैमेज है वो रिपेयर होगा बॉडी के अंदर, अपने आप बॉडी अंदर से हेल्दी बन जाएगी। ऊपर से लगाने से कुछ नहीं होता, वो छोड़ो। जैसे अगर हम बात करें किसकी, नेक्स्ट फैट्स की या लिपिड्स भी आप बोल सकते हो, वो भी बॉडी में चाहिए होते हैं, ज़रूरी होते हैं, असेंशियली रिक्वायर्ड होते हैं। फैट्स या लिपिड्स भी क्या होते हैं बेटा, एनर्जी के, जैसे कि कार्ब्स से हमको एनर्जी मिलती है बॉडी में, वैसे लिपिड्स एंड फैट्स से भी मिलती है। उसके अलावा जो फैट्स होते हैं होते हैं ना बेटा, वो हमारे बॉडी के जो डेलिकेट ऑर्गन्स होते हैं उनके अराउंड कुशनिंग क्रिएट कर देते हैं, ताकि इंजरी या किसी भी तरह के डैमेज से वो जो डेलिकेट ऑर्गन है वो प्रोटेक्टेड रहे। जॉइंट्स के लुब्रिकेशन के लिए जो है ना असेंशियल फैटी एसिड्स चाहिए हैं, हार्ट की भी हेल्थ के लिए असेंशियल फैटी एसिड्स चाहिए हैं, तो वो भी ज़रूरी होते हैं बॉडी में। कुछ लोग नहीं बोलते कि हम इतने डाइटिंग करेंगे कि फैट्स एंड लिपिड सब छोड़ देंगे, नहीं, छोड़ना नहीं चाहिए। कम से कम असेंशियल फैटी एसिड्स तो लो जो आपकी बॉडी में खुद नहीं बन सकते हैं, आपको बाहर से लेने पड़ेंगे, वो ज़रूरी होते हैं बॉडी की हेल्थ के लिए, प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए। पानी, पानी बहुत ज़रूरी है। अभी अभी हमने देखा था कि किस तरीके से जो मेटाबॉलिक वेस्ट है, क्या यूरिया, उसको बॉडी के, बॉडी से बाहर निकालने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए पानी ज़रूरी है। कहते हैं ना पानी पीना चाहिए, क्यों पीना चाहिए? एक तो नेचुरल लुब्रिकेशन का काम करता है पानी हमारी बॉडी में, उसके अलावा जो यूरिया बॉडी में बन रहा है और जिसको एलिमिनेट करना है बॉडी से, उसके एलिमिनेशन के लिए पानी चाहिए। जब तक पानी नहीं होगा बेटा तब तक यूरिया डिजॉल्व किस में होगा, और अगर डिजॉल्व में होगा तो बॉडी से बाहर कैसे निकलेगा? तो चाहिए यार, पानी चाहिए है, लुब्रिकेशन, नेचुरल लुब्रिकेशन का काम करता है। उसके अलावा यूरिया जैसे टॉक्सिक मेटाबॉलिक वेस्ट को बॉडी से एलिमिनेट करने के लिए हमको पानी चाहिए। पानी हमारे बॉडी के टेम्परेचर को भी you know maintain करने में हेल्प करता है। जैसे कि गर्मी का मौसम है, गर्मी के मौसम में कितने पसीने आते हैं, और जब वही पसीना नाइन्थ केमिस्ट्री में तुम लोगों ने पढ़ा होगा कि जब पसीना आया स्किन पर और जैसे ही वो पसीना स्वेट इवेपोरेट हुआ, एक कूलिंग सेंसेशन बॉडी में आ, आता है कि नहीं आता? तो फिर वो एक बॉडी का नेचुरल स्वेटिंग जो है ना, वो एक बॉडी का नेचुरल तरीका है बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करने का। हाँ, फैट के बारे में तुम लोगों को मैं भी बता रही थी कि हमारी स्किन के नीचे क्या होता है, स्किन के नीचे सबक्यूटेनस फैट जिसको अपन बोलते हैं, उसकी लेयर होती है।
और वो सबक्यूटेनस फैट की जो लेयर है बेटा, वो हमारे बॉडी के हीट को बाहर जाने से रोकती है, इंसुलेशन का काम करती है। तो ये कार्ब्स, अरे भाई तुमको क्या दिक्कत है, हाँ तो ये कार्ब्स बेटा, फैट्स, प्रोटीन्स, ठीक है, फैट्स, कार्ब्स, प्रोटीन्स, ये सब बॉडी में बहुत ज़रूरी होते हैं। पानी बहुत ज़रूरी होता है। उसके अलावा विटामिन्स, मिनरल्स, स्पेशली जो टीनेज गर्ल्स होती हैं जिनके पीरियड्स वगैरह शुरू हो जाते हैं, वो एनीमिक होती हैं, आयरन की कमी होती है उनमें। आयरन खाया करो बेटा, ताकि जो अपन ने हीमोग्लोबिन की बात करी ना, तो हीमोग्लोबिन का एक इंटीग्रल पार्ट होता है आयरन। हीमोग्लोबिन जो पिगमेंट होता है ना, उसमें होता है आयरन। तो अगर आयरन की डेफिशिएंसी होगी तो हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी, तो तुम्हारी बॉडी में जो प्रॉपर सर्कुलेशन होना चाहिए ना ऑक्सीजन का, वो हो नहीं पाएगा। पूरे टाइम थके थके से फील करोगे, टायर्ड फील करोगे, फटीग फील करोगे, नाखून बिल्कुल ब्रिटल हो जाएंगे, बालों में बिल्कुल लस्टर चला जाएगा, पेल दिखोगे बिल्कुल ही। तो आयरन बहुत ज़रूरी है। ये अभी कुछ साल पहले जो कोरोना का टाइम आया था, उसमें कितनी जो है ना हाय तौबा हुई थी कि मेडिसिन, वैक्सीनेशन, ये वो। अल्टीमेटली डॉक्टर्स ने क्या जो है ना बोला था कि भैया अपना इम्यून सिस्टम ही इतना तगड़ा बना लो कि कोई भी ऐरा गैरा नत्थू खैरा वायरस आकर के जो है ना तुम्हारी बॉडी को इन्फेक्ट ही ना कर पाए। विटामिन सी लो, जिंक लो, बोला था नहीं, नहीं बोला था? क्यों? अगर हर तुम्हारा मतलब बॉडी का इम्यून सिस्टम ही अच्छा हो जाए तो काहे का कोरोना वायरस ऐसी की तैसी उसकी हो जाए। तो डेफिनेटली हमारे खाने में बेटा, हमारे फूड में ये सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, विटामिन्स, मिनरल्स, पानी, रफेज, ठीक है, कार्ब्स, प्रोटीन्स एंड फैट्स, और इन सभी न्यूट्रिएंट्स की हमारी बॉडी में डिमांड होती है, मतलब चाहिए होता है, रिक्वायरमेंट होती है बेसिकली। और उसी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए हम खाना खाते हैं। आई बात समझ में? ठीक है। अब क्योंकि हम टेंथ में आ गए हैं तो Nutrition की प्रोसेस को बेहतर तरीके से हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं वो देख लो। It is the process of intake as well as utilization of nutrients. ना ही सिर्फ न्यूट्रिएंट्स को बॉडी में अंदर नहीं लेना होता है कि हम बोलें कि देखो बॉडी में न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट है ना, तो हम क्या करेंगे, खाना खा लेंगे तो न्यूट्रिएंट्स का इंटेक हो जाएगा। हाँ, इंटेक के साथ साथ फिर उनका यूटिलाइजेशन भी, कि न्यूट्रिएंट्स अगर गए हैं बॉडी में तो फिर वो यूटिलाइज भी तो होना। So the process of intake as well as utilization of nutrients by an organism, काय के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए और उसकी बॉडी की मेंटेनेंस के लिए। तो बॉडी की मतलब ऑर्गेनिज्म की बॉडी की ग्रोथ, डेवलपमेंट एंड मेंटेनेंस के लिए ऑर्गेनिज्म क्या करता है, न्यूट्रिएंट्स को बॉडी के अंदर लेता है और फिर इसके बाद में वो न्यूट्रिएंट यूटिलाइज भी होते हैं।
It is the breakdown of nutrients into smaller molecules and their absorption. कि जो न्यूट्रिएंट्स हम खाते हैं, जैसे कि कार्ब्स हमने खाए, उनको बॉडी में डाइजेस्ट किया जाएगा, तोड़ा जाएगा, क्या बनेगा? गुल्लू, ग्लूकोज बनेगा। प्रोटीन्स हमने खाए, वो किस में टूटेंगे? अमीनो एसिड्स में। फैट्स हमने खाए हैं, फैटी एसिड्स हमने, फैट्स या लिपिड्स हमने खाए, तो वो टूटेंगे फैटी एसिड्स एंड ग्लिसरॉल में, तब जाकर के वो जो स्मॉलर सब्सटेंसेस बने उनको बॉडी में अब्जॉर्ब करा जा पाएगा। ठीक है, so it is the process of intake as well as utilization of nutrients by an organism for its growth, development and maintenance of its body. It is the breakdown of nutrients into smaller molecules and their absorption. जो मेजर न्यूट्रिएंट्स हमारे फूड में पाए जाते हैं वो होते हैं carbs, fats, proteins, vitamins, minerals, roughage and water. Roughage मतलब वही फाइबर। ठीक है, ओके। अब बार बार हम देखो Nutrition को डिफाइन कैसे करना है वो हमने सीख लिया, लेकिन बार बार कहीं ना कहीं ये जो न्यूट्रिएंट्स वर्ड है ये भी जो है ना परेशान कर रहा है। तो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, आ जाओ उनको भी अपन डिफाइन करना सीख जाते हैं। So nutrients are organic and inorganic substances which an organism obtains from its surrounding and uses it as a source of energy या biosynthesis of its bioconstituents for its maintenance and survival. अच्छा, आपको यहाँ पर ये ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक परेशान करेगा कि मैम ऑर्गेनिक क्या इनऑर्गेनिक क्या? बेटा ऑर्गेनिक वो जिसमें कि कार्बन है और इनऑर्गेनिक सब्सटेंस वो जिसमें कार्बन नहीं है, बस इतना समझ लो। ऑर्गेनिक सब्सटेंस वो जिसमें कि कार्बन है, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस वो जिसमें कि कार्बन नहीं है। ठीक है, तो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो ऑर्गेनिज्म अपने सराउंडिंग से जो है ना लेता है और वो यूज करता है उसको एनर्जी के सोर्स की तरह, या फिर बायोसिंथेसिस मतलब उन न्यूट्रिएंट्स का वो इस्तेमाल करेगा अपने कुछ बॉडी कॉन्स्टिट्यूएंट्स को सिंथेसाइज करने के लिए, अपनी बॉडी की ग्रोथ, मेंटेनेंस एंड सर्वाइवल के लिए। ठीक है, चलो example, carbohydrates and fats are the nutrients which are used by the organism mainly as a source of energy. Proteins and mineral salts are the nutrients required by an organism for the biosynthesis of its bioconstitu-, body constituents like skin, blood, etc. इतना समझ में आ गया। अब देखो, जो न्यूट्रिएंट्स की हम बात कर रहे हैं उनकी बॉडी में किस क्वांटिटी में रिक्वायरमेंट है, रिक्वायरमेंट तो लेकिन किस क्वांटिटी में, उसके बेसिस पर हम न्यूट्रिएंट्स को दो कैटेगरीज में कैटेगराइज कर देते हैं। एक होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स और एक होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। मैक्रो का मतलब होता ही बड़ा है, माइक्रो का मतलब होता ही छोटा है। तो वो न्यूट्रिएंट्स जिनकी बॉडी में रिक्वायरमेंट लार्ज क्वांटिटीज में हो उनको हम बोलते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, जिनमें कि आ जाते हैं हमारे कार्ब्स, फैट्स, proteins and water also. ये होते हैं बेटा मैक्रो न्यूट्रिएंट्स की इनकी बॉडी में रिक्वायरमेंट तो होगी, लार्ज क्वांटिटी में होगी, इसीलिए ये सब चीज़ें हम ज़्यादा खाते हैं। देन हम बात करते हैं माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कि इनकी रिक्वायरमेंट भी होती है बॉडी में, लेकिन लेसर अमाउंट में। इसमें आपके जो है विटामिन्स एंड मिनरल्स आ जाते हैं, विटामिन्स एंड मिनरल्स आ जाते हैं। अच्छा, फैट्स का मुझे एक और रोल याद आ गया। विटामिन्स का एक ग्रुप होता है, उसको अपन बोलते हैं कीड़ा। कीड़ा वो इंसेक्ट वाला कीड़ा नहीं है। Vitamin K, vitamin E, vitamin D and vitamin A, ये चारों विटामिन्स होते हैं बेटा फैट सॉल्यूबल। ये होते हैं फैट सॉल्यूबल विटामिन्स, यानी कि इनका बॉडी में अब्जॉर्प्शन बेहतर तरीके से तभी हो पाएगा जब बॉडी में अच्छा खासा you know fat होगा। अच्छा खासा मतलब कि एटलीस्ट बॉडी में थोड़ा बहुत फैट होगा। फैट सोल्यूबल विटामिन, नाम से समझ में आ रहा है कि ये जाकर के फैट में ही घुल जाते हैं। तो अगर आपकी बॉडी में अच्छा खासा फैट है और अगर आप ये विटामिन को ले रहे हो तो ये जाकर के उसी फैट में सॉल्युबलाइज हो जाएंगे और फिर आपकी बॉडी में ये अच्छे से अब्जॉर्ब भी हो जाएंगे। तो ये भी एक रोल हो गया फैट्स का हमारी बॉडी में, ठीक है। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, लोग बहुत ही गंदे नज़रिए से देखते हैं फैट्स को कि फैट्स फैटनिंग कॉज करेंगे। अरे तुम्हारे खाने का तरीका गलत है, <laughs> बाकी फैट्स की रिक्वायरमेंट तो होती है बॉडी में, ठीक है। तो on the basis of quantity कि कितनी क्वांटिटी चाहिए न्यूट्रिएंट्स की, मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, ठीक है। चलो फिर इसके बाद में देखो ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स, थोड़ा सा अपन इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। कार्बन कंटेनिंग और वो न्यूट्रिएंट्स बेसिकली जिसमें कि कार्बन होता है और जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स से आता है उसको अपन बोलते हैं organic nutrients. Example proteins, fats and oils, carbs and vitamins. Inorganic nutrients वो जिनमें कि कार्बन नहीं होता है। ऑर्गेनिक तुमको मतलब मतलब समझा ना कि ऑर्गेनिक मतलब कि जिसमें कि कार्बन है, इनऑर्गेनिक मतलब जिसमें कि कार्बन नहीं है। एग्जाम्पल डिजॉल्व सॉल्ट जैसे कि sodium chloride, calcium phosphate, trace element जैसे कि आयरन, कॉपर, जिंक, वाटर। लेकिन अब आप बोलोगे कि मैम यहाँ तक तो सही था, है ना, सॉल्ट्स हो गए, आयरन, कॉपर, जिंक हो गया, पानी हो गया, लेकिन मैम ये कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड में तो कार्बन है, तो इसको तो ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट की कैटेगरी में होना चाहिए, इनऑर्गेनिक में क्या कर रहा है नालायक। तो देखो बेटा ऐसा है, कार्बन डाइऑक्साइड को ना पानी से बहुत ही प्यार होता है। देखो मैं बनाऊं यहाँ पर प्यार, अ, अ, कैसे आएगा, बॉब द बिल्डर करके दिखाएंगे, रुक जाओ। हाँ आ गए। ओह माफ़ करना बच्चों, ये यहाँ आना चाहिए था। हाँ, तो कहने का मतलब ये है बेटा कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ना, इसको कुछ ज़्यादा ही प्यार है पानी से। ये बोलती है गैस कि जहाँ पानी जाएगा मैं वहीं जाऊँगी। तो क्या हुआ, मेरा जो चाहने वाला है वो एक इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट है, तो क्या हुआ, मैं भी उसकी तरह इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट की ही कैटेगरी में आ जाऊंगी क्योंकि मैं उससे प्यार करती हूँ। मैं मतलब कार्बन डाइऑक्साइड बोल रहा है, ठीक है। तो मतलब याद करने का तरीका है बेटा, ऐसा कुछ नहीं है, याद करने का बस तरीका मैं आपको बता रही हूँ मजाक मजाक में, ठीक है। कि डेफिनेटली आप बोल सकते हो कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है कार्बन है, बट स्टिल वो इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट ही है, ऑर्गेनिक नहीं है, ठीक है। तो ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स जिनमें कार्बन है, इनऑर्गेनिक जिसमें कि कार्बन नहीं है। ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स के एग्जाम्पल आपके कार्ब्स, प्रोटीन्स, फैट्स, ठीक है, विटामिन्स। और इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स में आपके ये मिनरल आयंस हो गए, आयरन, कॉपर, जिंक, पानी हो गया, सॉल्ट्स हो गए, और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड भी एक इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट ही है। प्लीज़ ध्यान रखना। ओके, Nutrition का मतलब समझ में आ गया, डिफाइन कैसे करना है। न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं वो हमने देख लिए। इनफैक्ट न्यूट्रिएंट्स के हमने दो क्लासिफिकेशन भी देख लिए। पहला classification on the basis of कितनी क्वांटिटी में वो बॉडी में रिक्वायर्ड है, तो मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, और दूसरा ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स, ठीक है। तो अपन ने Nutrition समझ लिया है और न्यूट्रिएंट्स का मतलब भी समझ लिया है। अब हम बात करते हैं मोड्स ऑफ Nutrition की। दो मोड्स होते हैं, autotrophic एंड heterotrophic. बचपन से पढ़ते आ रहे हो। ऑटो का मतलब क्या होता है? ड्र, ड्र, नहीं वो वाला ऑटो नहीं। ऑटो का मतलब यहाँ पर है बेटा सेल्फ। यहाँ पर ऑटो का मतलब है सेल्फ, ठीक है। और ट्रॉफ का मतलब तुम्हें को पता ही है क्या होता है, Nutrition, ठीक है। तो एक ऐसा मोड ऑफ Nutrition जिसमें कि ऑर्गेनिज्म अपना खाना खुद ही बना लेता है, सेल्फ खुद ही बना लेता है। ऑर्गेनिज्म बोलता है कि भैया मैं तो जो है मैं इंडिपेंडेंट टाइप का हूँ, है। कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं बेटा जो बोलते हैं कि भैया हम तो इंडिपेंडेंट टाइप के हैं, हम अपना खाना खुद ही सिंथेसाइज कर लेंगे। तो ऐसे मोड ऑफ Nutrition को अपन बोलते हैं autotrophic मोड ऑफ Nutrition, और ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम बोलते हैं ऑटोट्रॉफ्स। क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉफ्स। अब ऑब्वियसली जैसे कि तुमको भी अगर कुछ खाना बनाना है, सपोज तुमको अगर बनानी है सब्जी, तो सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले तुमको रॉ वेजिटेबल चाहिए है। सपोज तुम बना रहे हो भटे की सब्जी, तो तुमको भटा मतलब ब्रिंजल चाहिए है, फिर तुमको आलू चाहिए, फिर तुमको प्याज चाहिए, फिर उसमें थोड़ा सा तुम गार्लिक भी डालोगे, तुमको स्पाइसेस चाहिए होंगे, तुमको ऑयल चाहिए होगा, है ना। ये रॉ मटेरियल तुमको चाहिए होंगे, तब जा करके तो तुम कोई डिश बना सकते हो ना। ठीक वैसे ही जो हमारे ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, माना कि वो अपना खाना खुद ही सिंथेसाइज कर लेते हैं, अपनी बॉडी में वो अपना खाना खुद ही बना लेते हैं, लेकिन खुद खाना बनाने के लिए डेफिनेटली उनको कुछ ना कुछ रॉ मटेरियल तो चाहिए होगा ना।
ऐसे ही थोड़ी ना कि बस हवा में खाना बन गया। माना कि वो खुद बना रहे हैं ऑर्गेनिजम्स अपना खाना अपनी बॉडी में, लेकिन कुछ रॉ मटेरियल्स तो चाहिए ना। तो रॉ मटेरियल्स क्या क्या चाहिए होते हैं? रॉ मटेरियल्स चाहिए होते हैं, देखो यहाँ पर इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस कौन कौन से? कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर। जैसे कि हमें खाना बनाने के लिए रॉ मटेरियल्स चाहिए हैं, ठीक वैसे ही जो हमारे ऑटोट्रॉफ्स होते हैं उनको भी खाना बनाने के लिए क्या चाहिए होता है बेटा? Inorganic substances, inorganic raw material, पानी एंड कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है। अब सपोज तुमको बनानी है वही भटे वाली सब्जी, तो तुमको मैंने सारे स्पाइसेस दिए, सब्जी दे दी काट के, तेल भी दे दिया, क्या इतने में तुम्हारा खाना बन जाएगा, सब्जी बन जाएगी? ऑब्वियसली नहीं। तुम्हें उसके लिए फ्यूल भी तो चाहिए होगा ना। या तो मैं तुमको वो दूँ, अरे क्या बोलते हैं उसको, <laughs> एलपीजी सिलेंडर दूँ कि बेटा ये लो, ये रहा गैस का चूल्हा, लगाओ इसमें एलपीजी सिलेंडर और बनाओ सब्जी। या फिर तुमको मैं इंडक्शन दूँ, या फिर तुमको मैं वो ट्रेडिशनल जो चूल्हा होता था लकड़ी वाला वो मैं दूँ। जब तक तुम्हारे पास एनर्जी नहीं होगी, फ्यूल क्या करता है, एनर्जी सप्लाई करता है ना, तो जब तक तुम्हारे पास कोई एनर्जी नहीं होगी, heat energy, light energy, something like that, तब तक तुम अपना खाना कैसे बना सकते हो? नहीं बना सकते ना। सेम यहाँ पर भी वही चीज़ लागू होती है कि autotrophs inorganic raw materials like carbon dioxide and water का इस्तेमाल करके अपना खाना खुद सिंथेसाइज कर लेते हैं, लेकिन कोई ना कोई फिर एनर्जी भी तो चाहिए ना। तो पूरा लिखेंगे, क्या लिखेंगे? With the help of energy. ये की वर्ड्स होते हैं बेटा। मान लो कि एग्जाम में सवाल आ गया कि autotrophic nutrition को अपने टर्म, अपने शब्दों में डिफाइन करिए, तो आप कैसे डिफाइन करोगे? देखो यहाँ पर, autotrophic nutrition is a kind of nutrition in which the organisms prepare या synthesize their own organic food using inorganic raw materials like carbon dioxide and water with the help of energy. कि सिर्फ रॉ मटेरियल से काम नहीं चलने वाला, कुछ ना कुछ एनर्जी भी तो चाहिए है। तो यहाँ पर तुमको यहाँ पर स्पेसिफाई करना पड़ेगा। सो आई होप कि यहाँ तक की पूरी स्टोरी तुम सभी को एकदम क्लियर हो गई होगी कि autotrophic nutrition क्या होता है और उसको एग्जैक्टली हमें डिफाइन कैसे करना होता है, क्योंकि डिफाइन करना आना बहुत ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है ये मैं आपको अपना एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर कर रही हूँ कि जब एग्ज़ाम टाइम आता है, स्पेशली जब प्री बोर्ड्स का समय आता है, तो मेजॉरिटी बच्चों का एक मेजर कंसर्न ये होता है और उनके अंदर एक बड़ी प्रॉब्लम ये सामने निकल करके आती है कि मैम आता हमें सब कुछ है, कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी है, पता है कि क्वेश्चन जो आया है उसमें लिखना क्या है और लिखते भी हैं आंसर, पर पता नहीं क्यों जो हमारे जो टीचर हैं, जो मैडम जी हैं, जो सर जी हैं, आंसर को देखते हैं लेकिन फिर भी जो है ना फुल मार्क्स नहीं देते। आंसर सही होता है लेकिन फिर भी जो है ना फुल मार्क्स नहीं देते, एक आध नंबर काट ही लेते हैं। मैम क्यों? वो इसलिए बेटा क्योंकि तुम्हारा जो आंसर है वो सही तो होता है, ऐसा नहीं कि तुमने गलत लिखा है, सही है, लेकिन अप टू द मार्क नहीं या टू द पॉइंट नहीं। तो अप टू द मार्क या टू द पॉइंट बनाने के लिए क्या ज़रूरी है कि तुम अपने आंसर्स में कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना शुरू करो। अपने आंसर को इतना प्रेजेंटेबल बनाओ कि जैसे ही तुम्हारा आंसर तुम्हारे टीचर के सामने आए और उस आंसर में उनको कीवर्ड्स दिखें, कीवर्ड्स लिखो और उसको हाईलाइट भी करो, अंडरलाइन भी करो, और जैसे ही एग्जामिनर तुम्हारी आंसर शीट देखेगा उसमें आंसर में वो देखेगा कीवर्ड्स, तो वो समझ जाएगा कि यार सारे कीवर्ड्स तो इसने लिखे हुए हैं, इसको तो सब आता है, फुल नंबर दो, आगे बढ़ो। ये तरीका होता है बोर्ड की कॉपी चेक होने का, करने का। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं बेटा जिनको अगर आप अभी से अपनी you know एक हैबिट बना लोगे तो एंड टाइम पर, एग्ज़ाम टाइम में आकर के तुम्हारे ऊपर बर्डन जो ना थोड़ा सा कम रहेगा। क्योंकि देखो जब एग्ज़ाम टाइम होता है ना तो ऑलरेडी तुम्हारे पास बहुत सारी चीज़ें होती हैं करने के लिए, और अगर बहुत सारी चीज़ें होती हैं करने के लिए तो कहीं ना कहीं एफिशिएंसी जो है वो कम हो जाती है। ये तो बेसिक चीज़ें हैं, आंसर्स को लिखना, प्रेजेंटेबल बनाना, कीवर्ड्स डालना, ये सब तो बेसिक चीज़ें हैं। अभी से अपनी आदत में बना लो, फ़ायदे में रहोगे, ठीक है। एग्ज़ाम टाइम के लिए मत बैठना कि मैम अभी तो आप पढ़ा दो, कैसे लिखना है आंसर वो हम देख लेंगे एग्ज़ाम टाइम में। एग्ज़ाम टाइम में बेटा मैं बोल रही हूँ और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं एग्ज़ाम टाइम में करने के लिए, क्या क्या करोगे? कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अभी से अपन कर सकते हैं तो कर लो, क्या जाता है, ठीक है। चलो, तो डेफिनेटली वो मोड ऑफ nutrition जिसमें कि ऑर्गेनिजम्स अपना खाना, अपना ऑर्गेनिक फूड खुद ही सिंथेसाइज कर लेते हैं using inorganic raw materials like carbon dioxide and water with the help of energy, ऐसे मोड ऑफ nutrition को हम बोल देते हैं autotrophic मोड ऑफ nutrition. और वो ऑर्गेनिजम्स जो ऐसा मोड ऑफ nutrition, अ, शो करते हैं या एग्जिबिट करते हैं उनको अपन बोलेंगे ऑटोट्रॉफ्स। क्लियर है? अब बेटा हम ना एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। कैसे? ये जो autotrophic मोड ऑफ nutrition है बेटा, इसकी आगे जाकर के फर्दर दो और कैटेगरीज बन जाती है, ठीक है। इसकी आगे जाकर के दो और कैटेगरीज बन जाती हैं। अब मेरी बात को समझना, जब भी अपन कोई भी कैटेगराइजेशन या डिवीजन करते हैं ना तो उसका कुछ ना कुछ बेसिस होता है। यहाँ पर मैंने बोला कि इस मोड ऑफ nutrition के फर्दर दो और कैटेगरीज हैं, तो क्या बेसिस रहा होगा कैटेगराइजेशन करने का? कुछ ना कुछ बेसिस तो रहा होगा। बेसिस है क्या? एनर्जी का इस्तेमाल तो यहाँ पर हो रहा है, लेकिन एग्जैक्टली कौन सी एनर्जी का इस्तेमाल हो रहा है उस बेसिस पर दो और कैटेगरीज बन जाती हैं। एनर्जी तो हो ही रही है यहाँ पर इस्तेमाल, लेकिन कौन सी हो रही है उस बेसिस पर हमें दो और कैटेगरीज देखने को मिलती हैं।
यदि लाइट एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा हो खाना बनाने के लिए, लाइट एनर्जी का यदि इस्तेमाल किया जा रहा हो खाना बनाने के लिए, फूड सिंथेसाइज करने के लिए यूजिंग इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल्स, तो जो Nutrition की कैटेगरी बनती है वो होती है या वो कहलाई जाती है photo autotrophic nutrition. Photo autotrophic nutrition. Photo का मतलब ही होता है बेटा, क्या क्या खुलता जाता है, फोटो का मतलब ही होता है लाइट। तो इस मोड ऑफ Nutrition की एक और कैटेगरी निकल करके आई और जो है फोटो autotrophic Nutrition. देखो नाम में सब कुछ है, फोटो हटा दो, autotrophic Nutrition, इसका बेसिक तुमको पता है कि हाँ ऑर्गेनिज्म खुद ही अपना खाना सिंथेसाइज करेगा इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करते हुए। और अगर तुमने फोटो वर्ड लगा दिया तो यहाँ पर ये स्पेसिफाई तुम कर दोगे कि यहाँ पर जो एनर्जी इस्तेमाल हो रही है वो कौन सी है, लाइट एनर्जी है। मैंने क्या बोला, biology में जो वर्ड्स है ना बेटा, उनमें ही उनके अर्थ छुपे होते हैं। कि autotrophic Nutrition का मतलब तुमको पहले से पता है, फोटो और लगा दो वर्ड, तो यहाँ पर तुम्हें ये समझ में आ जाएगा कि भाई यहाँ पर एनर्जी जो इस्तेमाल की जा रही है वो कौन सी है, to be very specific light energy है। ठीक है, नेक्स्ट, यदि केमिकल एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा हो, मैंने क्या बोला, कौन सी एनर्जी इस्तेमाल हो रही है खाना बनाने के लिए, उसी बेसिस पर ये कैटेगराइजेशन किया जाता है। तो यदि केमिकल एनर्जी इस्तेमाल की जा रही है ऑर्गेनिज्म द्वारा, तो फिर जो Nutrition की कैटेगरी बनती है बेटा वो कहलाई जाती है chemo autotrophic nutrition. Chemo autotrophic nutrition. Chemo word कहाँ से आया? कीमो वर्ड केमिकल से ही तो आया है कि autotrophic Nutrition, कीमो वर्ड अभी के लिए हटा दो, अरे भाई रुक तो जाओ, हाँ कीमो अभी हटा हटा दो ये वर्ड कुछ टाइम के लिए। autotrophic Nutrition का मतलब तुमको पता है कि हाँ ऑर्गेनिज्म खुद ही खाना बना लेगा, ठीक है, एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए, लेकिन कौन सी एनर्जी? Chemical energy. तो तुमने वर्ड लगा दिया क्या साथ में, कीमो। तो यदि लाइट एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा हो तो बोलोगे फोटो autotrophic Nutrition, और यदि केमिकल एनर्जी का इस्तेमाल किया जा रहा हो तो बोलोगे chemo autotrophic nutrition. It is that easy. शब्दों में ही, मतलब नाम में ही सब कुछ है, ठीक है।
वो ऑर्गेनिजम्स जो photo autotrophic mode of nutrition exhibit करते हैं उन्हें हम बोलेंगे फोटो ऑटोट्रॉफ्स। जैसे कि हमारे ऑल ग्रीन प्लांट्स, बचपन से पढ़ते आ रहे हो ना कि ग्रीन प्लांट्स में लीव्स में क्लोरोफिल पिगमेंट होता है। वो पिगमेंट क्या करता है, सूरज से आने वाली जो लाइट एनर्जी है उसको वो ट्रैप करता है पिगमेंट, फिर केमिकल एनर्जी बनती है, फिर खाना बनता है। ये बेसिक तो पता है ना आपको कि क्लोरोफिल सुना होगा बचपन में, लाइट एनर्जी को ट्रैप करना सुना होगा। अगर नहीं सुना है तो कोई बात नहीं, टेंथ में मैं पढ़ा दूंगी, अगले सेशन में पढ़ा दूंगी photosynthesis पूरी, ठीक है। तो जितने भी हमारे ग्रीन प्लांट्स होते हैं बेटा, ऑल ग्रीन प्लांट्स, ये photosynthesis ही तो करते हैं। photosynthesis का मतलब ही क्या है, वही फोटो मतलब क्या, फोटो मतलब क्या बेटा, हम्म, कहीं ना कहीं तो लिखा होगा ना, चलो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ photosynthesis. ये प्रोसेस का नाम अपन दे देते हैं। आप बोलोगे कि मैम फोटो autotrophic और photosynthesis में क्या फ़र्क है? बेटा ये nutrition का टाइप है और ये जो प्रोसेस हो रही है खाना बनाने की, है ना, सिंथेसिस की, सिंथेसिस मतलब क्या, बनाना, और फोटो मतलब क्या, लाइट। तो लाइट एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए जब ऑर्गेनिजम्स या टू बी मोर स्पेसिफिक हमारे ऑटोट्रॉफ्स अपना खाना सिंथेसाइज करते हैं तो उस प्रोसेस को अपन क्या बोल देते हैं, photosynthesis. ये nutrition का नाम है, ये एक तरह का nutrition है और ये क्या है, प्रोसेस का नाम है कि जो प्रोसेस हो रही है ना, जो ऑटोट्रॉफ्स अपना खाना बना रहे हैं लाइट एनर्जी का इस्तेमाल करते हुए, उस प्रोसेस को अपन बोलते हैं photosynthesis. कि कुछ ना कुछ सिंथेसाइज हो रहा है, प्लांट का खाना सिंथेसाइज हो रहा है यूजिंग लाइट एनर्जी, ठीक है। तो हमारे जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं, हमारी अलगी, सम बैक्टीरिया, थोड़े बहुत बैक्टीरिया भी बेटा photosynthesis करते हैं, मतलब सॉरी हाँ यही autotrophic, photo autotrophic nutrition exhibit करते हैं। ब्लू ग्रीन अलगी, हमारे फाइटोप्लैंक्टन्स, ये सब क्या करते हैं, photo autotrophic mode of nutrition exhibit करते हैं। तो अगर एग्जाम्पल मतलब एग्जाम में यदि आ जाए तो क्या क्या लिखोगे, फोटो ऑटोट्रॉफ्स के all green plants, algae, some bacteria, blue green algae जिसको अपन साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं, एंड फाइटोप्लैंक्टन्स। ये सारे बेटा आपको एग्जाम्पल्स याद होने चाहिए फोटो ऑटोट्रॉफ्स के, मिस नहीं करना है। सारे green plants, some bacteria, blue green algae, algae and phytoplanktons. Sorted? चलो पढ़ भी लेते हैं क्या लिखा है। Here organisms prepare their own organic food utilizing only the inorganic raw materials. आवाज आ रही है, अवॉइड करना। Present in the surrounding like water, mineral salts and carbon dioxide in the presence of sunlight. Light energy मतलब क्या, वही सनलाइट, ठीक है। कंफ्यूज मत हो जाना कि ma'am light energy sunlight, light energy मतलब सनलाइट एक ही बात है, ठीक है। चलो Next, chemoautotrophic nutrition. Chemoautotrophs are the organisms which perform chemosynthesis to produce their food. Chemosynthesis is a process which involves the synthesis of food from inorganic substances by obtaining energy by breaking up of chemical compounds. देखो होता क्या है, फोटो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में हम बोल देते हैं कि लाइट एनर्जी का इस्तेमाल किया गया है। लाइट एनर्जी कहाँ से आ रही है? सन से आ रही है, है ना, सनलाइट। लेकिन जब अपन बात करते हैं chemo autotrophic mode of nutrition की, इसकी, तो यहाँ पर ये जो केमिकल एनर्जी ये कहाँ से आ रही है? चलो इस लाइट एनर्जी का जो सोर्स है वो हमको पता है क्या है, सोर्स है सन। कितना गंदा लिखा है ना, इसका सोर्स क्या है बेटा लाइट एनर्जी का? सन है, सन से मिल रही है लाइट एनर्जी। लेकिन ये कहाँ से आ रही है केमिकल एनर्जी? तो there are certain inorganic compounds जिनको तोड़ा जाता है, जिनको ऑक्सीडेशन किया जाता है, जिनका ऑक्सीडेशन किया जाता है, और ऑक्सीडेशन से क्या होता है, केमिकल एनर्जी निकलती है। उसी केमिकल एनर्जी को कुछ ऑटोट्रॉफ्स क्या करते हैं, इस्तेमाल कर लेते हैं अपना ऑर्गेनिक फूड बनाने के लिए यूजिंग इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल्स। आई बात समझ में? तो लाइट एनर्जी का सोर्स क्या है? अल्टीमेट सोर्स सन, और केमिकल एनर्जी का सोर्स क्या है? तो आप बोलोगे कि there are certain inorganic compounds जिनका ऑक्सीडेशन होता है, जिससे निकलती है केमिकल एनर्जी, और वही केमिकल एनर्जी यहाँ पर फिर इस्तेमाल कर ली जाती है। तो इसका सोर्स मैं लिख देती हूँ यहाँ पर, इसका सोर्स मैं लिख देती हूँ ऑक्सीडेशन ऑफ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स। कुछ इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं बेटा जिनको तोड़ा जाता है, जिनको ऑक्सीडाइज किया जाता है, केमिकल एनर्जी मिलती है, उसी केमिकल एनर्जी का इस्तेमाल करा जाता है और जो इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल्स हैं उनको यूज़ करके खाना बना लिया जाता है। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, हर एक एनर्जी का सोर्स जो है यहाँ पर हम देखते चल रहे हैं। Chemoautotrophs derive energy from ammonia, मतलब वही जो इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स की मैं बात कर रही हूँ ना, कि जिनको ऑक्सीडाइज करके केमिकल एनर्जी मिलती है, तो उसी के एग्जाम्पल हैं ये ammonia, nitrate, nitrite, ferrous ion, है ना। ये सब याद नहीं करना है, तुम तो बस इतना समझ लेना कि इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जिनका ऑक्सीडेशन करने से केमिकल एनर्जी मिलती है और वही केमिकल एनर्जी फिर खाना बनाने में इस्तेमाल कर ली जाती है। ठीक है, चलो एग्जाम्पल देख लो, सल्फर बैक्टीरिया। हाँ, एग्जाम्पल आप याद कर सकते हो, मतलब जो हमारे कीमो ऑटोट्रॉफ्स हैं, जैसे कि अपन ने फोटो ऑटोट्रॉफ्स जो हैं उनके एग्जाम्पल याद करें, ठीक वैसे ही जो कीमो ऑटोट्रॉफ्स हैं उनकी भी आप एग्जाम्पल दो, ज़्यादा नहीं, बस दो एग्जाम्पल याद कर लो। जैसे कि सल्फर बैक्टीरिया, अब नाम से ही समझ में आ रहा है सल्फर बैक्टीरिया क्या करेगा। जो सल्फर कंटेनिंग कंपाउंड्स हैं, ऑक्सीडेशन करेगा, एनर्जी निकलेगी, केमिकल एनर्जी, और उसी का इस्तेमाल कर लेगा खाना बनाने में। So these bacteria occur in sulfur containing terrestrial and aquatic environments. They derive energy from the oxidation of sulfur compounds. Similarly, एक और हो गया नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। तो जैसे आपने फोटो ऑटोट्रॉफ्स के एग्जाम्पल याद करे हैं, वैसे ही कीमो ऑटोट्रॉफ्स के भी एग्जाम्पल याद कर लो, sulphur bacteria and nitrifying bacteria. बस तुम्हारी जिंदगी एकदम सफल हो जाएगी बेटा, ठीक है। चलो, एक मोड ऑफ nutrition अपना हो गया autotrophic मोड ऑफ nutrition. अब हम बात करते हैं heterotrophic मोड ऑफ nutrition की। देखो, autotrophic मोड ऑफ nutrition में जितने ऑर्गेनिजम्स आप बोल सकते हो कि, अ, वो थे ना, क्या वर्ड होता है उसके लिए, इंडिपेंडेंट बोलो या मतलब, मतलब इंडिपेंडेंट तो है ही वर्ड, एक और वर्ड दिमाग में मुंह में नहीं आ पा रहा है। मतलब जितने you know ऐसे, अ, वो थे स्वाभिमानी टाइप के थे, स्वाभिमान छोड़ो, <laughs> autotrophic मोड ऑफ nutrition में हमने देखा कि जितने कुछ ऑर्गेनिजम्स कैसे होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं बिल्कुल, कि भैया हम अपना ऑर्गेनिक फूड खुद बनाएंगे इनऑर्गेनिक रॉ मटेरियल्स का इस्तेमाल करते हुए और एनर्जी का भी इस्तेमाल करते हुए। वहीं इस मोड ऑफ nutrition में, इस मतलब in heterotrophic mode of nutrition में आपको कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे मिलेंगे कतई कामचोर टाइप के, जो बोलेंगे कि भैया हमसे ना हो पाएगा, हम अपना खाना खुद तो सिंथेसाइज कर नहीं सकते हैं, पहली बात तो, तो जाहिर सी बात है हम दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंड करेंगे अपने खाने के लिए। भाई या तो ऑर्गेनिज्म अपना खाना खुद बना ले है, या फिर वो क्या करेगा, दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करेगा कि हम तुमको खाएंगे या तुम बनाओ खाना, हम तुम तुम्हारा बना हुआ खाना हम खाएंगे, क्योंकि हमसे तो कतई नहीं बनने वाला। तो जितना हमने इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिजम्स को देखा autotrophic मोड ऑफ nutrition में, उतना ही डिपेंडेंट ऑर्गेनिजम्स आपको देखने को मिलेंगे in heterotrophic mode of nutrition. कि यहाँ पर ऑर्गेनिजम्स बोलेंगे कि भैया माफ करो, हम अपना खाना खुद सिंथेसाइज नहीं कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं तो क्या होगा, वो दूसरे ऑर्गेनिजम्स या उनके प्रोडक्ट्स पर डिपेंड करेंगे ना अपने nutrition के लिए। यही तो होता है heterotrophic mode of nutrition. The term heterotrophic mode of nutrition या heterotrophic is made up of two simple words, hetero मतलब डिफरेंट या अदर्स एंड ट्रॉफ मतलब वही nutrition. तो एक ऐसा mode of nutrition in which the organisms derive energy from the intake and, and the digestion of the organic substances prepared by autotrophs. कि ऑटोट्रॉफ्स ने जो खाना बनाया है वो खाना खा लेंगे और उसी से क्या करेंगे, अपनी एनर्जी डिराइव कर लेंगे ऐसे मोड ऑफ nutrition को हम बोलेंगे heterotrophic मोड ऑफ nutrition, और ऑर्गेनिजम्स को हम बोलेंगे हेटेरोट्रॉफ्स, कि खुद से तो खाना सिंथेसाइज हो नहीं पा रहा, दूसरे ऑर्गेनिजम्स पर डिपेंड करेंगे अपने nutrition के लिए। खत्म बात। Every organism is not capable of preparing food on its own. अब हम उनको जो है ना इतना क्रिटिसाइज तो नहीं कर सकते हेटेरोट्रॉफ्स को, क्योंकि बेटा हम तो खुद ही क्या है हेटेरोट्रॉफ्स हैं, खुद को ही इंसान क्या गाली देगा, कितना क्रिटिसाइज करोगे तुम, है ना। तो हम एक बढ़िया सा बहाना चेप देते हैं कि देखो हर ऑर्गेनिज्म अपना खाना खुद सिंथेसाइज करने में सक्षम नहीं होता है, कुछ ऐसे भी होते हैं जो नहीं कर पाते हैं। या अगर मैं बोलूँ कि मेजोरिटी ऐसे होते हैं जो खुद सिंथेसाइज नहीं कर पाते तो अच्छा लगेगा सुनने में। तो अब नहीं कर पाते तो क्या करें, मार तो नहीं डालेंगे उनको, कोई बात नहीं, वो ऑटोट्रॉफ्स पे डिपेंड करेंगे अपने भोजन के लिए। Such organisms which depend on organic substances prepared by autotrophs and other organic sources are called heterotrophs. We all are heterotrophs. ये सुंदर सा एक आपको चित्र दिख रहा होगा, सारे के सारे इसमें हेटेरोट्रॉफ्स भरे हुए हैं। रैबिट, शेर, जीब्रा, जिराफ, ये क्या है पता नहीं कौन सा जानवर है, ये शायद वाइल्ड पिग है, और ये एलिफेंट है। नीचे जो है आपको कुछ अर्थवॉर्म टाइप के भी दिख रहे होंगे ऑर्गेनिजम्स, है ना। ये सब क्या है बेटा, हेटेरोट्रॉफ्स ही हैं। हाँ, सब हेटेरोट्रॉफ्स ही हैं, ठीक है। चलो ये डिफरेंसेस अपन बाद में पढ़ेंगे, पहले अपन हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ nutrition की फर्दर और <laughs> कैटेगरीज देख लेते हैं, ठीक है। तो जैसे कि अपन ने देखा ना फोटोट्रॉफिक नहीं ऑटोट्रॉफिक जो nutrition है वो और दो कैटेगरीज में कैटेगराइज हो जाता है, वैसे ही जो हेटेरोट्रॉफिक nutrition है इसके भी तीन टाइप्स होते हैं बेटा। हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ nutrition के फर्दर तीन और टाइप्स होते हैं। देखो कौन कौन से, सेप्रोट्रॉफिक, पैरासिटिक एंड होलोजोइक। सबसे पहले अपन बात करते हैं सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ nutrition की। बड़ा मजेदार होता है, मेरी बात सुनो। सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ nutrition जो ऑर्गेनिजम्स एग्जिबिट करते हैं उनको अपन क्या बोलते हैं, सेप्रोट्रॉफ्स बोलते हैं, ठीक है। अब जो सेप्रोट्रॉफ्स होते हैं ना बेटा, वो बड़े कमाल के होते हैं। वो क्या करते हैं, वो बोलते हैं कि भैया हम तो अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को अपनी बॉडी के बाहर निकाल देंगे। भाई जनरली जैसे कि अगर हम अपनी बात करें इंसानों की, तो हम क्या करते हैं, खाने को हम अपनी बॉडी के अंदर लेते हैं और अंदर क्या होता है, बॉडी के अंदर क्या होता है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स उस खाने को डाइजेस्ट करते हैं, जनरली ये होता है। लेकिन जो हमारे सेप्रोट्रॉप सेप्रोट्रॉफ्स होते हैं वो बोलते हैं कि ना, ये तो ही आम जिंदगी, हम जीते हैं मेंटोस जिंदगी। वो बोलते हैं कि नहीं, खाने को बॉडी के अंदर लेना, बॉडी के अंदर डाइजेस्ट करना तो बहुत ही कॉमन बात है, कुछ अलग करेंगे, कुछ तूफानी करेंगे। क्या तूफानी करेंगे? सेप्रोट्रॉफ्स पता है क्या करते हैं, वो अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को ऐसे उल्टी करके लैक करके बाहर निकाल देते हैं।
हम खाने को अंदर लेकर के डाइजेस्ट करते हैं, ये बोलते हैं कि ना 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 ना, हम तो कुछ अलग करेंगे। क्या अलग करेंगे? हम उल्टी करके अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को एक्ट करके बाहर निकाल देंगे और फिर वो जो बाहर आए हैं डाइजेस्टिव एंजाइम्स वो क्या करेंगे, बाहर जो खाना पड़ा होगा ना उसको शरीर के बाहर डाइजेस्ट करेंगे, और जब वो खाना डाइजेस्ट हो जाएगा, सिंपलर सब्सटेंसेस बन जाएंगे, फिर उसको हम अपनी बॉडी के अंदर लेकर के अब्जॉर्ब कर लेंगे। बताओ ऐसा भी होता है? है अच्छा खासा बॉडी के अंदर लो ना, ये, ये कोई तरीका होता है कि बॉडी के बाहर हो रहा है डाइजेशन पागलों जैसे होता है बेटा? वो नेचर में है, वो भी मतलब प्रकृति ने ऐसा बनाया है उन ऑर्गेनिजम्स को ऐसा कि वो ऐसा ही काम करते हैं। कोई बात नहीं, एटलीस्ट आपको एक चीज़ समझ में आ गई कि इन सेप्रोट्रॉफिक Nutrition organisms की बॉडी के बाहर होता है डाइजेशन। वो अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को अपनी बॉडी के बाहर निकालते हैं, वो एंजाइम्स खाने को डाइजेस्ट करते हैं और फिर जब सिंपलर फॉर्म्स में वो कन्वर्ट हो जाते हैं, फिर वो सिंपलर फॉर्म्स सेप्रोट्रोफ्स क्या करते हैं, अपनी बॉडी के अंदर लेकर के बेसिकली अब्जॉर्ब कर लेते हैं और इसके बाद में यूटिलाइज कर लेंगे। ठीक है, एक चीज़ आपको समझ में आ गई। अब समझना है आपको क्या इस Nutrition का दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है? कभी आपने सोचा है बेटा कि हमारे प्लेनेट अर्थ पर इतने सारे प्लांट्स हैं और इतने सारे एनिमल्स हैं, तो वो जो वेस्ट जनरेट करते हैं उनका होता क्या है? जैसे कि पेड़ हैं, है ना, आप अपने घर के बाहर ही आजकल देख लेना, जो पेड़ लगे होते हैं उनके कितने पत्ते झड़ते हैं, कितने पत्ते झड़ते हैं। फल जो तोड़ लिए सो तोड़ लिए, बाकी जो फल हैं वो पक करके नीचे गिर जाएंगे, है ना। तो ये क्या हुआ, वेस्ट ही तो हुआ। जैसे कि खेत है, किसी का, किसान का खेत है, किसान ने खेती करी, गेहूं के क्रॉप प्लांट्स उसने उगाए, जब फसल पक गई, कटाई हुई, कटाई के बाद जो दाने थे गेहूं के वो निकाल लिए गए, बाकी जो फसल थी, जो घास, मतलब जो आ, क्या बोलेंगे, जो क्रॉप प्लांट्स थे गेहूं के, वो तो वेस्ट हो गए। भाई जो दाने होते हैं गेहूं के पौधे में, जो दाने होते हैं गेहूं के, वो निकाल लिया गया, बाकी जो पौधे हैं वो तो वेस्ट ही है ना। तो उन वेस्ट का क्या होता है, कभी सोचा है? या अगर आप किसी जानवर को ले लो, किसान के खेत में वो भी होती है, गाय भी होती है, भैंस भी होते हैं, बैल भी होते हैं, और जो पॉटी करते हैं, जो उनका काउ डंक होता है, उसका क्या होता है? आप बोलोगे कि मैम उपले बना करके जो है ना उसको इस्तेमाल करते हैं। अरे कितने कोई उपले बनाएगा भाई? सड़क पर जो गाय चल रही है या जंगल में कोई जानवर, सपोज शेर है, वो भी तो पॉटी करता होगा, उस, उस पॉटी के भी उपले बनते हैं क्या? नहीं। तो कहने का मतलब ये है जो हमारे प्लांट्स हैं, जो एनिमल्स हैं, ये जो वेस्ट, जो इनका एक्सक्रीटा होता है, जो ये जो वेस्ट जनरेट करते हैं, इसका क्या होता है? ना सिर्फ इनका एक्सक्रीटा बल्कि जो डेड प्लांट्स और डेड एनिमल्स होते हैं उनकी बॉडीज, उनकी डेड बॉडीज का क्या होता है? ये तो जीवन की सच्चाई है कि जो आया है वो जाएगा। प्लांट भी अपनी कुछ ना कुछ लाइफ स्पैन कंप्लीट करने के बाद मरेगा, नेचुरल डेथ से मरेगा। जानवर का भी ऐसे ही होता है। तो ये जो बेटा हमारे वेस्ट जो जनरेट करते हैं हमारे प्लांट्स और एनिमल्स, जो एनिमल्स का जो एक्सक्रीटा होता है और जो डेड प्लांट्स और डेड एनिमल्स की जो बॉडीज होती हैं, इनका क्या होता है? आप बोलोगे कि ma'am we know that decomposition होता है। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। एग्जैक्टली डिकम्पोजिशन में क्या होता है? एग्जैक्टली डिकम्पोजिशन में आप ये बोल सकते हो कि ऑर्गेनिजम्स आते हैं, है ना, जैसे कि एक पेड़ की पत्ती है, वो सूख गई थी, टूट करके गिर गई पुरानी पत्ती, है ना। अब आएंगे कुछ ऑर्गेनिजम्स, उस पत्ती के ऊपर बैठेंगे और क्या करेंगे, ऐसे उल्टी करके वैक करके अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को निकाल देंगे। वो डाइजेस्टिव एंजाइम्स क्या करेंगे, उस डेड लीफ में जो ऑर्गेनिक मैटर होगा ना, उसको वो तोड़ेंगे डाइजेस्टिव एंजाइम्स और सिंपलर सब्सटेंसेस में कन्वर्ट करेंगे, और सिंपलर सब्सटेंसेस को वो क्या कर लेंगे, फिर अपनी बॉडी के अंदर अब्जॉर्ब कर लेंगे। मतलब दो चीज़ें हुई, दो फायदे हुए। क्या, एक तो जो पत्ती नीचे टूट करके गिरी थी उसका डिकम्पोजिशन हो गया, भाई उसके अंदर क्या था, ऑर्गेनिक मैटर था, जो ऑर्गेनिजम्स के डाइजेस्टिव एंजाइम्स ने आकर के तोड़ दिया, सिंपलर फॉर्म्स में कन्वर्ट कर दिया। तो एक तो पत्ती का क्या हो गया, डिकम्पोजिशन हो गया। कुछ टाइम बाद आप देखोगे क्योंकि पत्ती वहां से गायब हो जाएगी, कहाँ चली गई, हवा में उड़ गई क्या? नहीं, वो डिकम्पोज हो गई, पत्ती डिकम्पोज हो गई, और उसके अंदर का जो ऑर्गेनिक मैटर था वो टूटा सिंपलर फॉर्म्स में, और उन सिंपलर फॉर्म्स को फिर उन ऑर्गेनिजम्स ने क्या कर लिया, अब्जॉर्ब कर लिया। मतलब उन ऑर्गेनिजम्स का भी पेट भर गया। तो ये तो विन विन सिचुएशन हो गई ना कि पत्ती का भी डिकम्पोजिशन हो गया, वो भी हट गई, और जो ऑर्गेनिजम्स आए थे उसको डाइजेस्ट करने के लिए उनका भी पेट भर गया। वाह। कुछ और भी न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं पत्ती में, वो भी जो है जब बेसिकली आकर के जब you know पत्ती का जो ऑर्गेनिक मैटर है जब उसका डाइजेशन होता है, ठीक है, तो वो न्यूट्रिएंट्स भी फ्री हो जाते हैं, वो फ्री होकर के एयर में या मिट्टी में जो है वो चले जाते हैं। वो एक अलग साइकिल है, न्यूट्रिएंट साइकिलिंग बेसिकली उसको अपन बोलते हैं, वो आप आगे जाके पढ़ोगे हायर क्लासेस में, अभी के लिए आप इतना समझ लो। अब डेड बॉडी है किसी जानवर की, ठीक है, आएंगे कुछ ऑर्गेनिजम्स, वो क्या करेंगे, डाइजेस्टिव एंजाइम्स को बाहर निकालेंगे। वो एंजाइम्स क्या करेंगे, डेड बॉडी में, एनिमल की डेड बॉडी में जो ऑर्गेनिक मैटर ट्रैप्ड है, कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर, उसको वो तोड़ेंगे, सिंपलर फॉर्म्स ब्रेक डाउन करेंगे। तो सिंपलर फॉर्म्स आएंगे, उन सिंपलर फॉर्म्स को वो क्या करेंगे, ऑर्गेनिजम्स अब्जॉर्ब कर लेंगे, उनका पेट भर गया। और दूसरा फायदा क्या हुआ, वो जो डेड एनिमल की बॉडी थी वो भी क्या हो जाएगी, नेचुरली डिकम्पोज होते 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 गायब हो जाएगी, वैनिश हो जाएगी। तो ये कौन होते हैं बेटा, सेप्रोट्रोफ्स। ये जो ऑर्गेनिजम्स अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को बाहर निकाल करके जो डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंसेस हैं, है ना, डेड और डिकेइंग सब्सटेंसेस जो हैं, डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंसेस में क्या आएगा? एनिमल का वेस्ट आ जाएगा, प्लांट वेस्ट आ जाएगा, उनकी डेड बॉडीज आ जाएंगी। तो जो डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंसेस पर ऑर्गेनिजम्स आकर के अपने डाइजेस्टिव एंजाइम्स को बाहर निकाल देते हैं ताकि वो एंजाइम्स उनमें ट्रैप्ड ऑर्गेनिक मैटर को तोड़ सकें सिंपलर फॉर्म्स में, वो सिंपलर फॉर्म्स को ऑर्गेनिजम्स क्या कर सकें, अब्जॉर्ब कर सकें। इसी को तो अपन बोलते हैं सेप्रोट्रॉफिक मोड ऑफ nutrition. और ऑर्गेनिजम्स को अपन क्या बोलेंगे? सेप्रोट्रोफ्स। एग्जाम्पल आपकी एनसीईआरटी बुक में लिखा है बेटा, मेनी फंजाई जैसे कि bread mould, yeast, mushrooms and bacteria, ये आपकी एनसीईआरटी बुक में लिखा है, ठीक है। ये एग्जाम्पल्स आपके लिए मस्ट है याद करना। मैं आपको वैसे भी देखो ज़्यादा एग्जाम्पल याद नहीं करवा रही हूँ, जितना आपकी एनसीईआरटी बुक में लिखा है उतना ही याद करवा रही हूँ। तो saprotrophic nutrition refers to such kind of nutrition in which the organisms derive their nutrients from dead and decaying, decaying मतलब कि सड़ा हुआ, सड़ रहा होता है, rotten substances such as dead plants and animals, animal waste, rotten leaves, rotten bread, etc. तो वो एक ऐसा Nutrition जिसमें कि ऑर्गेनिजम्स अपने न्यूट्रिएंट्स डिराइव करते हैं from dead and decaying substances, जैसे कि डेड बॉडीज हो गई, एनिमल वेस्ट हो गया, प्लांट वेस्ट हो गया, एक्सक्रीटा हो गया, एनिमल एक्सक्रीटा हो गया, ब्ला ब्ला ब्ला। तो ऐसे Nutrition को अपन क्या बोलते हैं? Saprotrophic nutrition. The organisms break down the complex organic matter in the dead and decaying substances into simpler substances outside their body with the help of digestive enzymes. तो मैंने क्या कहा था यहाँ पे आपको कि आपको दो पॉइंट याद करने हैं। एक तो जो डाइजेशन हो रहा है वो कहाँ हो रहा है? बॉडी के बाहर हो रहा है, और दूसरा जहां से न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं एक ऑर्गेनिज्म को, वो सोर्स क्या है? वो डेड एंड डिकेइंग सोर्स है, मरा हुआ सड़ा हुआ जो सब्सटेंस है ना, वहां पर जो ऑर्गेनिक मैटर है उससे जो है ना एक ऑर्गेनिज्म अपने न्यूट्रिएंट्स डिराइव कर रहा है। तो दो पॉइंट्स यहाँ पर आपको याद करने होंगे, एक तो डाइजेशन का हो रहा है बॉडी के बाहर with the help of digestive enzymes, और दूसरा डेड एंड डिकेइंग सब्सटेंसेस से न्यूट्रिएंट्स को ऑब्टेन किया जा रहा है। Example bread moulds, yeast, fungus, मतलब ये सब फंगस हैं, फंजाई हैं, एंड बैक्टीरिया। फिर सेकेंड टाइप आता है and that is parasitic nutrition. Parasitic nutrition, अब देखो इसमें क्या होता है, इसमें कुछ मारने वारने का काम नहीं चलता। जैसे कि यहाँ पर आपने देखा, मतलब मारने का नहीं, <laughs> यहाँ पर आपने देखा कि ऑलरेडी जो जानवर सपोज, जो प्लांट सपोज मरा हुआ है, उसकी बॉडी को जो है, उसकी बॉडी से जो है ना न्यूट्रिएंट्स लिए जाते हैं। पैरासिटिक में जो ना सब जिंदा होते हैं, यहाँ पर कोई डेड ऑर्गेनिज्म का काम नहीं होता है, यहाँ पर सब जिंदा होते हैं, ठीक है। बेसिकली ये एसोसिएशन होता है दो ऑर्गेनिजम्स का। एक ऑर्गेनिज्म हमेशा फायदे में रहेगा और दूसरा ऑर्गेनिज्म हमेशा नुकसान में रहेगा। जो नुकसान में रहेगा उसको अपन बोलेंगे होस्ट, और जो फायदे में रहेगा उसको अपन बोलेंगे पैरासाइट। मैंने क्या बोला? जो पैरासिटिक Nutrition है ना बेटा, इसी की कहानी मैं आपको बता रही हूँ कि यहाँ पर कोई मरा हुआ ऑर्गेनिज्म नहीं होता है, सब जिंदा ही होते हैं। दो ऑर्गेनिजम्स के बीच का ये एक तरह से आप बोल सकते हो कि एसोसिएशन है, दो ऑर्गेनिजम्स के बीच का ये एक एसोसिएशन है। हालांकि इस एसोसिएशन में दोनों में से कोई एक ऑर्गेनिज्म हमेशा नुकसान में रहेगा और केवल एक के एक को ही फायदा होगा। जिसको फायदा होगा उसको अपन बोलेंगे पैरासाइट, और जिसको नुकसान होगा उस ऑर्गेनिज्म को अपन क्या बोलेंगे, होस्ट। कैसे? एक्चुअली होता क्या है, ये जो होता है ना पैरासाइट बेटा, ये इतना बकवास, मतलब बकवास नहीं, <laughs> ये इतना चालू टाइप का होता है कि ये बोलेगा कि यार मैं मतलब मैं क्यों ही जो है ना काम करूं, क्यों काम करूं, सामने वाला वो जो ऑर्गेनिज्म है वो तो काम कर रहा है, या तो अपना खाना खुद बना रहा है या किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना खाना डिराइव कर रहा है, बॉडी के अंदर डाइजेशन हो रहा है, अब्जॉर्प्शन हो रहा है ना, वो तो कर ही रहा है, तो मैं क्यों करूं? मैं काम करता हूं, मैं दूसरे ऑर्गेनिज्म से जा करके उसकी बॉडी में जो न्यूट्रिएंट्स हैं मैं वो जा करके ले लेता हूँ। पैरासाइट जो है ना वो उसकी सोच ऐसे ही होती है कि वो बोलेगा कि मैं क्यों करूं, मुझे नहीं कुछ करना, हाँ मैं क्या करूंगा, दूसरा ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स आ गए हैं, अब वो न्यूट्रिएंट्स उसने खुद बनाए हो या कहीं और से वो लेकर के आया हो, तो मैं तो उसकी बॉडी के न्यूट्रिएंट्स जा करके ले लूंगा, मैं खुद नहीं बनाऊंगा, मैं तो डाइजेशन भी नहीं करूंगा, मैं सिर्फ क्या करूंगा, अब्जॉर्प्शन करूंगा। मतलब पका पकाया खाना इसको चाहिए है और कुछ नहीं। तो ये जो पैरासाइट है बेटा, जिस ऑर्गेनिज्म की बॉडी से जाकर के ये न्यूट्रिएंट्स लेगा उस ऑर्गेनिज्म को अपन क्या बोलेंगे, होस्ट बोलेंगे। एकदम बेसिक एग्जाम्पल से समझाती हूँ, आपको जल्दी समझ में आएगा। कभी सर में जुएं पड़े हैं तुम्हारे, जुएं, लाइस बोलते हैं अंग्रेजी में, स्कैल्प में रहते हैं और खूब खुजली करते हैं, है ना, खुजली करेंगे, खुजली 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 खुजली। ये करते हैं क्या बेटा, तुम्हारा खून ही तो चूसते हैं, तुम्हारे स्कैल्प में रह करके खून चूसते हैं तुम्हारा। खून में क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं। भाई तुमने जो भी तुमने खाना खाया है उसका हुआ डाइजेशन, डाइजेशन के बाद में जो सिंपलर सब्सटेंसेस बने, जो न्यूट्रिएंट्स बने, वो कहाँ गए, तुम्हारे ब्लड में गए। ब्लड से कहाँ जाएंगे, बॉडी के सेल्स में जाएंगे, जहां पर उनको यूटिलाइज किया जाएगा। यानी कि ब्लड स्ट्रीम में क्या होते हैं, न्यूट्रिएंट्स तो होते हैं। तो ये, ये पता है क्या करते हैं, जो तुम्हारे स्कैल्प में रह जाएंगे बालों के बीच में, और स्कैल्प में जो है गड्ढा, मतलब गड्ढा नहीं, मतलब अपना डंक फंसा फंसा के जो है ना हमारा खून चूसते हैं और वहां से जो है ना Nutrition डिराइव करते हैं, नालायक नहीं तो। तो इससे बेटा हमें तो नुकसान है, क्या खुजली होती है, ऑब्वियसली मरेंगे तो नहीं इससे, जुएं से, लेकिन नुकसान तो है ना हमारा, और इनको फायदा है। तो हम क्या हो गए इसके लिए, होस्ट, और ये क्या बन गया हमारे लिए, पैरासाइट। ऐसा किराएदार जो रेंट भी नहीं देता, किराया भी नहीं देता, और ऊपर से जो खाना बना के जा रहा है, मकान मालिक जो खाना बना रहा है वो भी आके खा जा रहा है। बताओ, बिल्कुल ये ऐसी होता है पैरासिट, पैरासिटिक Nutrition कि मकान मालिक किराएदार, ऐसा किराएदार जो रेंट नहीं देता है, किराया नहीं देता, ऊपर से मकान मालिक जो अपने लिए आलू के पराठे बनाता है वो भी आकर के खा के चला जाता है, और मकान मालिक बोलते हैं कि ओ my God ये क्या हुआ। सिमिलरली ये, ये लीच आपने देखी होगी, लीच बेटा ये एग्जाम्पल मैं आपको इसलिए दे रही हूँ क्योंकि आपकी एनसीईआरटी बुक में है, और एनसीईआरटी बुक में इसका मतलब क्या, बोर्ड एग्जाम में आ सकते हैं, आते भी हैं। तो ये लीच आपको दिख रही होगी बेटा, इसको अपन बोलते हैं blood sucking leech. Generally water bodies के आसपास मिलती है। तो होता क्या है, ये तुम्हारी स्किन पे आकर के ऐसे चिपक जाती है, और इसके पास सकर होता है, सकर, सकर से क्या करेगी, तुम्हारा ब्लड, ब्लड चूसेगी, ब्लड सक करेगी, दर्द होता है, दर्द होता है इससे। ये सब क्या है, ये दोनों एक्टोपैरासाइट है। एक्टोपैरासाइट का मतलब क्या कि जो बॉडी, शरीर के ऊपर से ही Nutrition जो है डिराइव कर रहे हैं, ना ये अंदर बॉडी के घुसती है ना ये अंदर बॉडी के घुसती है, ये सब बाहर ही बाहर क्या कर रहे हैं, बाहर रहते हुए, अ, ब्लड सक कर रहे हैं और Nutrition डिराइव कर रहे हैं। तो this is blood sucking leech, और ये है क्या, लाइस, जुआ, ठीक है। ये है एंडोपैरासाइट बेटा, दिस इज टेपवर्म। ये दिख रहा है, ये, ये, ये टेपवर्म है, ये, ये इतना लंबा से दिख रहा है ये, और ये है बॉडी के अंदर, बॉडी के अंदर कहाँ, तो ये दिख रही है आपको, ये, ये, ये बेटा पता है क्या है, ये तुम्हारी स्मॉल इंटेस्टाइन है, मतलब तुम्हारी नहीं, एक ऐसा इंसान जिसको टेपवर्म का इन्फेक्शन हुआ होगा उसकी इंटेस्टाइन की यहाँ पर you know picture दिखाई गई है कि ये क्या है, बंदे की स्मॉल इंटेस्टाइन है। और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर देखो ये टेपवर्म जो है ना बैठा हुआ है, इसके पास सकर होता है, सकर की मदद से, सपोज ये क्या है, टेपवर्म है, उसका ये सकर है, तो सकर की मदद से क्या होगा, ये जा करके ऐसे स्मॉल इंटेस्टाइन पे ऐसे चिपक जाएगा। और तुमको पता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन में अल्टीमेटली क्या होने वाला है, खाने का कंप्लीट डाइजेशन होने वाला है, न्यूट्रिएंट्स वहीं बनेंगे। तो इंसान जो है खाना खा रहा है, डाइजेशन हो रहा है, न्यूट्रिएंट्स बन रहे हैं उसके स्मॉल इंटेस्टाइन में, लेकिन उन न्यूट्रिएंट्स को लूटने वाला देखो ये टेपवर्म बैठा हुआ है। नालायक यहाँ पर अंडे भी देगा, बच्चे भी पैदा करेगा, अपनी पॉपुलेशन भी बढ़ाएगा, मतलब ये चौपट कर देगा बिल्कुल इंसान के डाइजेस्टिव सिस्टम को।
इसी को बोलते हैं पेट में कीड़े हो जाना, बचपन में आपने सुना होगा। फिर डीवर्मिंग की दवाई दी जाती है। कीड़े हो जाने का मतलब बेटा ये नहीं है कि लिटरली जो है मच्छर मक्खी घूम रहे हैं पेट में ना, इंटेस्टाइन में ऐसे ही वर्म्स का इन्फेक्शन हो जाता है जो इंटेस्टाइन की वॉल में चिपक जाते हैं अंदर की तरफ, और जो भी न्यूट्रिएंट्स तुम्हारे इंटेस्टाइन में जनरेट हो रहे हैं उनको ये अब्जॉर्ब करते रहते हैं। सबसे पहला सिम्टम पता है क्या होता है कि इंसान को भूख बहुत लगने लगती है। ऑब्वियसली खाना हो रहा है डाइजेस्ट, न्यूट्रिएंट्स बन रहे हैं, लेकिन उन न्यूट्रिएंट्स को ये खाने के लिए बैठा हुआ है, मतलब इंसान के शरीर को न्यूट्रिएंट्स मिल नहीं पा रहे हैं। कहने को तो वो खाना खा रहा है, डाइजेशन हो रहा है, न्यूट्रिएंट्स बन रहे हैं, लेकिन ये लूटने के लिए बैठा हुआ है, लुटेरा नहीं तो। तो ऑब्वियसली अगर ये लूट लेगा न्यूट्रिएंट्स तो इंसान की बॉडी को न्यूट्रिएंट्स कम मिलेंगे, तो क्या होगा, उसकी भूख बढ़ जाएगी। ठीक है, एंडोपैरासाइट। ये बेटा टिक है, टिक, टिक्स इनको अपन बोलते हैं। ये जानवरों में हो जाते हैं, जैसे कि अपने में जुएं होते हैं इंसानों में, वैसे जानवरों के फर कोट को अगर आप ऐसे निकाल के देखो, मतलब डॉग्स में जनरली मिलते हैं, है ना, तो ये जानवरों के वो होते हैं जुएं, टिक्स बोलते हैं इनको अपन। ठीक है, टेप वर्म का इन्फेक्शन तुमको यहाँ पर मैं दिखा रही हूँ, ये दिख रहा है तुमको, ये कौन है अपना, भालू है, भालू। और इसके पीछे तुमको ये व्हाइट कलर की ये दिख रही होगी, ये तुमको लग रहा हो कि मैम इसकी पूंछ में लग रहा है किसी ने व्हाइट रिबन लगा दिया हो, नहीं, ये व्हाइट रिबन नहीं, ये टेप वर्म है जिसके एनल ओपनिंग से, मतलब वर्म कहाँ है, टेप वर्म कहाँ है, उसके इंटेस्टाइन में, और इंटेस्टाइन से टेपवर्म इतना लंबा हो गया, इतना लंबा होगा कि फिर उसकी एनल ओपनिंग से देखो ऐसे बाहर लटक करके बिल्कुल कतई जो है बाहर बाहर निकल रहा है। तो ये बेटा टेपवर्म है, है एक्चुअली कहाँ, उसके इंटेस्टाइन के अंदर ही, लेकिन उतना लंबा हो गया है कि देखो कुछ इस तरीके से, ये देखो ऐसे बाहर निकल के आ गया उसकी एनस से, इतने सिवियर। अब हम तो बेटा डीवर्मिंग की दवाई खा लेते हैं, इनको कौन देगा जंगल में, तो पलते हैं टेपवर्म इनकी बॉडी में। ठीक है, चलो। So a parasite is an organism that lives in an intimate association with other living organism from which it derives nutrition for its existence. Parasitic nutrition is a type of nutrition in which the organisms derive their nutrition or food from other living organisms. The organism that supports or provides sustenance to a parasite is called a host. In other words, the organism from which food is absorbed, उसको अपन host बोलेंगे, और एक organism, uh, the, the host is not benefited by the parasite. A host may be either a plant or animal. Obviously, host की body से nutrients दूसरे organism में जा रहे हैं तो उसको तो फायदा होने नहीं वाला। फायदा किसको होता है? पैरासाइट को होता है। ठीक है, अच्छा जो होस्ट है बेटा, होस्ट एक प्लांट और एनिमल दोनों हो सकता है। जैसे कि अभी हमने सिर्फ एनिमल्स की बात करी है ना, टिक्स देखे, लाइस देखी, लीच देखी, टेपवर्म वगैरह देखे, है ना। प्लांट्स भी हो सकते हैं होस्ट। एक बेटा आ, वो होता है पैरासिटिक प्लांट कैस्कुटा, ठीक है, नाम होता है उसका कैस्कुटा।
ये दिख रहा है तुमने, अगर कभी किसी गार्डन वगैरह में अगर जाओ तो तुमको ये दिखेगा कैस्कुटा, ये दिख रहा है तुमको, ये ये ग्रीन ग्रीन सा, येलो येलो सा, ऐसा लग रहा है कि किसी ने आ, मतलब क्या बोलेंगे, घास है और घास को किसी ने दूसरे पेड़ पे जा करके डाल दिया हो। एक्चुअली पीछे क्या है, एक पेड़ है और पेड़ों की जो पत्तियां हैं, जो उसका जो स्टेम है, जो ब्रांचेस है, उसके ऊपर आपको ये दिख रहा होगा, ये ये ऐसे डले हुए हैं। ये ये है बेटा कैस्कुटा। ये ऐसा प्लांट है जिसमें पत्तियां नहीं होती हैं, क्लोरोफिल नहीं होता है। हमने अभी अभी पढ़ा था कि हमारे ग्रीन प्लांट्स क्या होते हैं, फोटोसिंथेटिक होता है, अपना खाना बना लेते हैं। लेकिन ये जो कैस्कुटा है इसके पास तो है ही नहीं कुछ क्लोरोफिल, तो ये कहाँ से खाना बनाएगा, खाना बनाएगा नहीं। अब खुद नहीं बनाएगा तो क्या होगा, दूसरे प्लांट्स के ऊपर इसकी नीयत रहेगी कि दूसरा प्लांट करेगा photosynthesis, वो जो खाना बनाएगा मैं वो जा करके अब्जॉर्ब कर लूंगा। तो ये कैस्कुटा प्लांट भी क्या है बेटा, एक एक्टोपैरासाइट है, कोई क्लोरोफिल नहीं होता इसके पास, ये कोई खाना नहीं बनाता, इसके पास कोई पत्तियां भी नहीं होती हैं, इसके पास सकर्स टाइप के कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं। जब ये दूसरे प्लांट के ऊपर, बेसिकली जो कैस्कुटा है ये दूसरे प्लांट या ट्री के ऊपर जाकर के क्लिंग कर जाएगा और अपने सकर्स की मदद से क्या करेगा, होस्ट प्लांट बॉडी से न्यूट्रिएंट्स उसके डिराइव करेगा, खुद नहीं बनाएगा। ठीक है, चलो examples of parasites, several fungi, bacteria, some flowering plants like Cuscuta, इसको हिंदी में अपन अमरबेल भी बोलते हैं, Plasmodium which cause malaria in man, Ascaris, roundworm, pinworm, Taenia या टेपवर्म केवल याद रख लो, एंड लिवर फ्लूक एक्सेट्रा। ठीक है, ये सारे एग्जाम्पल्स आपकी एनसीईआरटी बुक में, इसलिए मैं इनकी पिक्चर्स आपके लिए लेके आई हूँ ताकि आपको ये याद रह जाए। ठीक है, चलो अब एक लास्ट Nutrition बचा है, मतलब टाइप बचा है heterotrophic Nutrition का, and that is holozoic. Holozoic ही हमको आगे जाकर के पढ़ना है, क्यों? हम में वही होता है। In holozoic mode of nutrition, organisms food को अपनी बॉडी के अंदर लेते हैं और अंदर लेकर के डाइजेस्ट करेंगे। जैसा कि हमने सेप्रोट्रॉफिक Nutrition में पढ़ा कि डाइजेशन जो है बॉडी के बाहर हो रहा है, यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता। यहाँ पर होलोजोइक Nutrition में ऑर्गेनिज्म कायदे से खाने को अपनी बॉडी के अंदर लेगा और बॉडी के अंदर ही क्या करेगा, उसको डाइजेस्ट करेगा। ठीक है, so it is a mode of nutrition in which organisms eat solid food. The food may be plant product या एनिमल प्रोडक्ट। भाई हम कुछ भी तो खाते हैं, हम देखो हम प्लांट प्रोडक्ट खाते हैं, जैसे कि हम अनाज खाते हैं, गेहूं खाते हैं, दालें खाते हैं, फल सब्जियां खाते हैं, तो ये सब क्या है, प्लांट प्रोडक्ट्स ही तो हैं। वहीं हम एनिमल प्रोडक्ट्स भी खाते हैं, हम दूध पीते हैं, कुछ लोग एग्स खाते हैं, है ना, और मीट वगैरह खाते हैं, चिकन मांस वगैरह, मतलब जो नॉन वेजिटेरियंस हैं वो एनिमल प्रोडक्ट्स ऐसे भी खाते हैं।
ठीक है, तो होलोजोइक Nutrition में क्या होता है, ऑर्गेनिजम्स अपना Nutrition डिराइव करेंगे कैसे, तो सॉलिड फूड वो खाएंगे, फूड प्लांट प्रोडक्ट और एनिमल प्रोडक्ट दोनों हो सकता है। In this process an organism, an organism ingests the complex organic food material. मतलब क्या, वही इंजेस्ट का मतलब क्या होता है, बॉडी के अंदर लेना। तो यहाँ पर ऑर्गेनिज्म खाने को, जिसमें कि कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर है ना, उस खाने को वो अपनी बॉडी के अंदर लेगा, फिर बॉडी के अंदर डाइजेशन होगा, सिंपलर सब्सटेंसेस बनेंगे जिनको कि फिर बॉडी में अब्जॉर्ब कर लिया जाएगा और फिर सेल्स क्या करेंगे, उनको यूज कर लेंगे। द अनअब्जॉर्ब्ड या अनडाइजेस्टेड फूड जो है वो बॉडी के बाहर फेंक दिया जाएगा by the process of egestion. जो हम स्टूल पास करते हैं बेटा वो क्या है, इजेशन है। अनडाइजेस्टेड और अनअब्जॉर्ब्ड फूड ही हम बॉडी से बाहर निकालते हैं in the form of stools. Example man, cat, dog, bear, giraffe, frog होना चाहिए, फॉग नहीं, frog, fish etcetera have holozoic mode of nutrition. ठीक है, तो ये हमने टाइप्स पढ़ लिए बेटा किसके, हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ Nutrition के, होलोजोइक, पैरासिटिक एंड सेप्रोट्रॉफिक। ठीक है, अब कुछ, अ, एक और कैटेगराइजेशन है हेटेरोट्रॉफिक Nutrition का ऑन द बेसिस ऑफ कि खाना क्या खाया जा रहा है। जैसे कि हर्बीवोर्स क्या होते हैं, जो सिर्फ प्लांट्स खाते हैं, जैसे कि काउ, गोट वगैरह। कार्निवोर्स क्या होते हैं, जो दूसरे जानवरों का मांस खाते हैं, फ्लैश खाते हैं, लॉयन, वल्चर एक्सेट्रा। ओमनीवोर्स जो दोनों ही उनको चलेगा, <laughs> वेज नॉन वेज, ठीक है, जैसे कि डॉग, ह्यूमन बींग्स एक्सेट्रा। डेट्राइटिवोर्स क्या होते हैं बेटा, जो डेट्राइटस यानी कि डेड ऑर्गेनिक रिमेन्स से अपना Nutrition डिराइव करें, जैसे कि अर्थवॉर्म एक्सेट्रा। सैंग्यूवोर्स क्या होते हैं बेटा, जो ब्लड, अ, से न्यूट्रिएंट्स डिराइव करें, जैसे कि लीच हो गया, फीमेल मस्किटो एक्सेट्रा। फीमेल क्यों लिखा है पता है, मेल मस्किटो ना नेक्टर पीते हैं, फूलों का जो नेक्टर होता है ना वो पीते हैं। <coughs> जो फीमेल मस्किटोज होती हैं वो ही खून पीती हैं, मेल नहीं पीते। फ्रूगीवोर्स वो होते हैं जो फ्रूट्स खाते हैं, एग्जाम्पल पैरेट। इंसेक्टिवोर्स वो जो इंसेक्ट्स खाते हैं, फॉर एग्जाम्पल चमगादड़, बैट्स। ठीक है, और एक लास्ट चीज बची थी और वो था डिफरेंसेस। ठीक है ना, ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ Nutrition में क्या होता है कि खाना खुद ही बन जाता है। हेटेरोट्रॉफ्स क्या करते हैं बेटा, अपना खाना खुद सिंथेसाइज नहीं करते हैं, दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट रहेंगे अपने खाने के लिए। ऑटोट्रॉफ्स में आप बोल सकते हो कि इनके पास फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है, क्लोरोफिल, यहाँ पर नहीं होता है। ऑटोट्रॉफ्स क्या करते हैं, लाइट एनर्जी को कन्वर्ट करते हैं केमिकल एनर्जी में। हमारे जो हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं, these do not convert light energy into chemical energy. Example green plant cyanobacteria, इनके आप बोल सकते हो कि एग्जाम्पल, अ, कुछ भी आप डाल सकते हो, ह्यूमन बींग्स डाल सकते हो, कोई भी आपको जो भी अच्छा लगे यहाँ पर एग्जाम्पल आप लिख सकते हो हेटेरोट्रॉफ्स में। ठीक है, चलो, so that's all for today guys. I know session थोड़ा सा लंबा हो गया, बट बात वही है कि पढ़ने का मज़ा तभी है जब बातों ही बातों में हम कॉन्सेप्ट भी समझ लें और ऐसा लगे भी ना कि यार याद करना है क्या, है ना। क्योंकि अगर मैं आकर के आपको बोलूँ कि देखो बेटा ये मैंने पढ़ा दिया है, ये लिख लेना या याद कर लेना, तो तुम्हें बर्डन लगेगा। और वहीं अगर हम बातों बातों में चीज़ों को समझें, ठीक है, याद करने की कोशिश करें, तो पढ़ाई थोड़ी सी ईजी हो जाती है। तो आज के इस सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे अपने अगले सेशन में, और अगले सेशन में हम क्या करेंगे, जो आज टॉपिक हमने पढ़ा है उसके ऊपर हम कुछ क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब ये जो आप लेक्चर देख रहे हो इसकी आपको एक DPP मिलेगी। कहाँ मिलेगी? इसी Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे एक लिंक आपको मिलेगी और आप उसको ओपन करोगे तो आपके पास DPP download करने का ऑप्शन आ जाएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट है, पैसे नहीं लगेंगे उसके। DPP आप पहले, मतलब जो उसमें जो क्वेश्चंस होंगे सबसे पहले आप उसको खुद सॉल्व करने की कोशिश करना, और बन जाते तो बहुत अच्छी बात है, और अगर नहीं बने तो नेक्स्ट डे आपको उसी DPP के क्वेश्चंस का सोल्यूशन का Video मिल जाएगा। तो टॉपिक पढ़ लिया, कुछ क्वेश्चंस हमने सॉल्व कर लिए, तो टॉपिक हमें और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो अब हम मिलते हैं अपने अगले सेशन में DPP solutions के साथ। तब तक keep learning with definitesuccesspathshala. Bye bye, have a good day.